नाइन्थ जो कि परख को लेकर पूछा गया। परख को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। परख जो है एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है जो कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है और ये बेसिकली ऐसे नॉर्म्स, गाइडलाइंस को सेट करता है जिससे कि जो स्टूडेंट्स हैं उनका असेसमेंट हो जाए और जो स्कूल बोर्ड्स हैं उनका भी इवैल्यूएशन हो जाए। मे बी ये क्या करता है, ये स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग को गाइड करता है ताकि लर्निंग आउटकम्स देखे जा सके कि बच्चे जो स्कूल में जा रहे हैं कुछ पढ़ भी रहे हैं या उनको कुछ अंडरस्टैंडिंग हो भी रही है या फिर सिर्फ स्कूल में जाया जा रहा है। ये स्टेट और नेशनल लेवल के ऊपर ये चीजें जज करी जाती हैं, मेजर करी जाती हैं, इवेल्युएट करी जाती हैं। सोचिए परख को लेकर क्या आंसर होगा। परख की वैसे फुल फॉर्म है performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. Repeat कर देता हूं, performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. अगर फुल फॉर्म आपको दी होती तो क्वेश्चन का आंसर करना बहुत ईजी हो जाता, तभी यूपीएससी आपको फुल फॉर्म नहीं देगा एग्जाम के अंदर, चांसेस आर वेरी लाइकली कि नहीं देगा। नाउ ये एक नेशनल असेसमेंट सेंटर है, एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है जो कि यूनियन एजुकेशन मिनिस्ट्री के दायरे में आता है, उनके अंतर्गत आता है और इनका मेन काम भी क्या है, स्टूडेंट को असेस करना, स्टूडेंट को इवैल्यूएट करना और स्कूल्स को इवैल्यूएट करना। तो ये चीज बिल्कुल ठीक हो जाती है। और ये क्या करेगा, ये बेसिकली देखता है कि आउटकम, लर्निंग, जो चीजें स्कूल में पढ़ाई जा रही हैं उससे लर्निंग आउटकम्स क्या निकल रहे हैं, ठीक है, कि जो चीजें बच्चों को पढ़ाई जा रही है क्या बच्चे उससे कुछ सीख रहे हैं या सिर्फ स्कूल में जाकर फोर्थ क्लास से आप फिफ्थ में जा रहे हो, फिफ्थ से सिक्स में जा रहे हो, सिर्फ स्टैंडर्ड्स चेंज हो रहे हैं, लर्निंग कुछ नहीं हो रही है। तो ये चीजें असेस करने का काम जो है वो परख के अंतर्गत आता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका एंटी रेडिएशन।